स्टाइल से रोवर का मून वाक चांद पर उतरने का वीडियो आया सामने नजर नहीं हटेगी इस खुबसूरत नजारे से चंद्रियान तीन ग्रह की चांद के दक्षणी धुरूफ के करीब सफल लैंडिक हुई भारत के लिए ये बहुत बड़ी उपलब्ती है दक्षणी धुरूफ पर लैंड करने वाला भारत दुनिया का पहला देश बन गया है चांद पर उतरने के बाद रोवर प्रज्यान ने भी अपना काम शुरू कर दिया इजी बीच शुक्रुवार को इस रोवर ने ट्वीट करते हुए रोवर प्रज्यान का लैंडर विक्रम से नीची उतरने का वीडियो जारी किया ये वीडियो बेहत शांदार है इस रोवने जो तस्वीरे शेयर की हैं उनसे नजर नहीं हटेगी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कैसे लैंडर के रैंप से उतर कर बाहर आ रहा है हमारा रोवर रोवर के सोलर पैनल उठे हुए दिख रहे हैं यानि वो सूरत से एनरजी लेकर काम करना शुरू करेगा ये वीडियो और भी ज्यादा खास इसलिए हो जाता है क्योंकि जिस देश ने गुलामी की बेडियों से खुद को आजाद करवाया किसी दूसरे देश से अपनी पहली सैटलाइट छोड़ी आज वो देश इस मुकाम पर पहुँच गया है कि अपने दम पर चांद के उस हिस्से पर पहुँच रहे हैं इस हिस्से पर रोवर ने अपना पहला कदम रखा है जिसकी तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं ये तस्वीरें हर हिंदुस्तानी का सीना गर्व से चोड़ा करने वाली है वहीं इस से पहले इस रो ने लैंडिंग से ठीक पहले का वीडियो भी जारी किया ये वीडियो लैंडर में लगे लैंडर इमेजर कैमरे से बनाये किया है इस वीडियो में साफ पता चलता है कि कैसे लैंडर ने 30 किलो मीटर से नीची आकर चांद की सतह पर लैंडिंग की है सिर्फ यही नहीं ये भी दिखता है कि वो लैंडिंग के लिए उप्युक्त जगहे खुद सेलेक्ट कर रहा है ताकि सुरक्षित लैंडिंग कर सके आपको बता दें कि इससे पहले इसरों ने ट्वीट करके बताया था कि चंद्रियांतीन के लैंडर और रोवर से सम्मंधित सभी काम सही से चल रहे हैं दोनों की सेहत भी ठीक है लैंडर मॉडियूल के पेलोड्स इलसा, रंभा और चास्टे को ओन कर दिया गया है रोवर की मोबिलिटी ओपरेशन शुरू हो चुकी है इसके अलावा प्रोपल्शिन मॉडियूल पर लगा पेलोड्स शेप को ओन किया जा चुका है रोवर ने तै एक्सपेरिमेंट भी करने शुरू कर दिये हैं डेटा भी रोवर से लैंडर को और फिर स्ट्रैक यानि स्ट्रो टैलिमेटरी ट्रैकिंग और कमांड नेटवर्क को सफलता पूर्वक मिल रहा है 14 दिनों तक प्रग्यान रोवर से चांद के बारे में कई एहम जानकारिया मिलने की उमीद है चंद्रियान तिन की सफलता पूर्वक चांद के सितह पर लैंडिंग के बाद अब दुनिया की निगाहें रोवर बटे की हैं क्योंकि वही अब चांद की रहसिय में दुनिया से पड़दा उठाने वाला है